बाबा जी की साजी नवाजी, गुरु प्यारी साध संगत जी, आप सभी को मेरा प्यार भरा राधा स्वामी जी। 17 सितंबर दिन रविवार मौजूदा सरकार बाबा जी ने ब्यास सत्संग फरमाया। सबसे पहले पाठी साहब ने बारह माह शुरू किया। उसके पीछे कारण यह था कि संगरांद का दिन था और बारह माह आपने शुरुआत में पढ़ा। बाद में आपने तुलसी साहब की गज़ल से सत्संग शुरू किया। दिल का हुजरा साफ कर जाना के आने के लिए, ध्यान गैरों का उठा उसके बिठाने के लिए। बाबा जी ने सत्संग शुरू करते वक्त हम सभी को समझाया कि तुलसी साहब शेख तकी को कुरान शरीफ का हवाला देकर उसे समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो कुछ भी है तेरे अंदर है, कौमों और मजहबों में कुछ नहीं रखा। आपने उनका मजहब बदलने की कोशिश नहीं की, आप उनकी सोच बदलने पर जोर दे रहे हैं। बड़ा ही रूहानियत से भरा सत्संग आपने फरमाया, हमने सुना। आइए जो लोग घर पर रहे, जिन्होंने सत्संग नहीं सुना, हम सब अब वो सत्संग श्रवण करते हैं। सत्संग के वचन, दिल का हुजरा साफ कर जाना के आने के लिए, ध्यान गैरों का उठा उसके बिठाने के लिए। यह तुलसी साहब की वाणी है। तुलसी साहब यूपी के अंदर दखनी बाबा के नाम से बड़े मशहूर महात्मा हुए हैं। आपने जो कुछ कहा है बड़ी दलेरी और निडरता के साथ कहा है। आपका संबंध पूना और सतारा के राज परिवार के साथ रख साथ था। छोटी उम्र से ही मालिक की भक्ति की ओर आपका बहुत झुकाव था। आपके पिता भी मालिक के भक्त थे। उनका विचार था कि पुत्र को राज्य का काम सौंपकर कहीं एकांत में बैठकर मालिक की भक्ति की जाए। लेकिन जब आपको पता चला तो आप छोटी उम्र में ही पिता से छिपकर घर से निकल गए और उत्तर प्रदेश में आ गए, जहां पर आपने हाथरस शहर को अपना निवास स्थान बनाया और दखनी बाबा के नाम से प्रसिद्ध हुए। श्री हजूर स्वामी जी महाराज को भी आपकी संगत करने का मौका मिला था। यह शब्द आपने शेख तकी को समझाने के लिए फरमाया है। शेख तकी एक मुसलमान फ़कीर जो काबा का हज करके वापस आ रहा था। उसकी खुशकिस्मती थी कि उसने आपके निवास स्थान के सामने अपना खेमा लगा लिया, जिसके कारण आपने बहुत से शब्द शेख तकी को समझाने के लिए फरमाए। तुलसी साहब फरमाते हैं कि ऐ शेख तकी, हम सब दुनिया के जीव चाहते हैं कि वह परमात्मा हमारे हृदय में आकर बैठे, लेकिन कभी यह सोचने की कोशिश नहीं करते कि जिस जगह हम परमात्मा को बिठाना चाहते हैं वह जगह उसके बैठने के काबिल है भी। हमारा मन दुनिया की शक्लों, पदार्थों और मैलों के लिए तड़पता रहता है और मिलना हम परमात्मा से चाहते हैं। ये दोनों बातें किस तरह हो सकती हैं? अगर हमें उस परमात्मा से मिलना है तो हमें अपने अंदर उससे मिलने का सच्चा इश्क, सच्चा प्रेम पैदा करना चाहिए। हमारी आत्मा उस परमात्मा की अंश है। हम उस सतनाम रूपी समुंदर के कतरे हैं, लेकिन मालिक से बिछड़ कर इस माया के जाल में चौरासी के जेल खाने में फंसे हुए हैं। जब तक हमारी आत्मा वापस जाकर उस परमात्मा से नहीं मिलती, इसका देह के बंधनों से चौरासी लाख योनियों से कभी किसी हालत में छुटकारा नहीं हो सकता। हमारी आत्मा का उस परमात्मा के साथ इश्क, प्यार, विरह और तड़प का रिश्ता है। जब तक हमारे अंदर मालिक से मिलने का सच्चा इश्क, सच्चा प्रेम और सच्चा प्यार नहीं है, तब तक हम उसकी भक्ति कैसे कर सकते हैं? उसके साथ मिलाप किस प्रकार कर सकते हैं? जब तक हमारा मन किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं करता, तब तक उसे हासिल करने के लिए मन कुर्बानियां देने के लिए कैसे तैयार हो सकता है? हमारा हृदय तो दुनिया की शक्लों और पदार्थों के लिए तड़पता और भटकता फिरता है और मिलना चाहते हैं हम मालिक से। ये दोनों बातें कैसे हो सकती हैं? इसलिए ऐ शेख तकी, अगर तू परमात्मा से मिलना चाहता है तो सबसे पहले अपना हृदय शुद्ध कर, निर्मल कर और अपने अंदर मालिक से मिलने का सच्चा इश्क पैदा कर, सच्चा प्रेम और प्यार पैदा कर। तुक में तुलसी साहब कहते हैं, ध्यान गैरों का उठा उसके बिठाने के लिए। हमारा मन दुनिया की शक्लों और दुनिया के पदार्थों के पीछे दिन रात भटकता फिरता है। इन्हीं के ध्यान में, इन्हीं के मोह या प्यार में उलझा हुआ है। हमारा मन कभी निचला नहीं बैठता, किसी ना किसी चीज की सोच विचार या ध्यान में फंसा ही रहता है। जहाँ सत्संग में बैठे हुए भी कभी बाल बच्चों का, कभी घर के कारोबार का, तो कभी कौमों, मजहबों और मुल्कों के झगड़ों का ख्याल आता है। जिन जिन चीज़ों का हम दिन रात सिमरन करते रहते हैं, उन्हीं की शक्लें भी हमारी आँखों के सामने फिरना शुरू कर देती हैं। इन शक्लों और पदार्थों के साथ हमारे मन का इतना गहरा संबंध और लगाव हो जाता है कि मौत के समय शक्लें हमारी आँखों के आगे सिनेमा की स्क्रीन की तरह घूमने लगती हैं। फिर जहाँ आसा तहाँ वासा, जहाँ हमारा आखिरी वक्त ख्याल होता है, हम दुनिया के जीव उसी रौ में बह जाते हैं। यह दुनियावी रिश्तों का सिमरन है, उसका ध्यान और उसका मोह है, जो हम सबको बार बार इस चौरासी के जेल खाने में खींच लाता है। जब तक हमारे अंदर से दुनिया का मोह या प्यार नहीं निकलता, मालिक से मिलने का इश्क पैदा नहीं होता, प्रेम और प्यार पैदा नहीं होता, तब तक हमारी आत्मा वापस जाकर उस परमात्मा से किस तरह मिल सकती है। दुनिया की नाशवान और फना चीज़ों का सिमरन करके, इनका ध्यान करके हम दुनिया की शक्लों और पदार्थों के प्यार या मोह में उलझे बैठे हैं। महात्मा समझाते हैं, पानी की मारी हुई खेती पानी से ही हरी होती है। भाव सिमरन को सिमरन काटता है, ध्यान को ध्यान काटता है। हमें किसका सिमरन और ध्यान करना है? उस चीज का जो कभी नाश नहीं होती, कभी फना नहीं होती। वह क्या है? वह सिर्फ एक परमात्मा है, परमेश्वर है, अकाल पुरुष वाहे गुरु है, जिसके हजारों अनेकों नाम हमने अपने अपने प्यार में आकर रखे हुए हैं। उस परमात्मा के नाम का सिमरन करके, उसका ध्यान करके हमें अपने फैले हुए ख्याल को दुनिया से निकालना है तथा उसे परमात्मा की भक्ति में लगाना है, उसके प्यार में। इसलिए तुलसी साहब समझाते हैं कि जब तक हमारे अंदर से दुनिया का मोह या प्यार नहीं निकलेगा, हमारे मन से गंदी गंदी वासनाएं दूर नहीं होंगी, उस परमात्मा के अंदर होते हुए भी हम उसकी भक्ति कैसे कर सकेंगे? उसकी भक्ति की ओर हमारा ख्याल किस तरह जा सकेगा? गुरु अमरदास साहब फरमाते हैं, हर की पूजा दुलंभ है संतो, कहना कशु ना जाई। कि मालिक की भक्ति की महिमा तो कभी बयान ही नहीं हो सकती। भक्ति करने की, पूजा करने की, ध्यान करने की आदत तो हम सबको पड़ी हुई है। कोई बाल बच्चों से प्यार करता है और उसके प्यार में फंसा हुआ है, कोई कौमों, मजहबों और मुल्कों की भक्ति करता है, कोई धन दौलत की पूजा करता है। आप समझाते हैं कि ये शक्लें, ये पदार्थ हमारी भक्ति के काबिल नहीं हैं, हमारे प्यार या ध्यान के काबिल नहीं हैं, क्योंकि इनकी भक्ति और इनका प्यार हमें बार बार इस चौरासी के जेल खाने में खींच कर ले आता है। किसकी भक्ति और किसका प्यार हमें वापस ले जाकर परमात्मा से मिलाएगा? केवल उस परमात्मा की भक्ति और केवल उसी का प्यार। गुरु अर्जन साहब समझाते हैं, निश्चल एक आप अविनाशी, सो निश्चल जो तिसे ध्याएदा, कि वह परमात्मा निश्चल है, वह कभी जन्म मरण के दुखों में नहीं आता। जो भाग्यशाली लोग उस परमात्मा का ध्यान करते हैं, उसकी भक्ति करते हैं, उसके साथ प्यार करते हैं, वे भी निश्चल हो जाते हैं। उनका भी जन्म मरण के दुखों से छुटकारा हो जाता है। हमें उस परमात्मा से क्यों मिलाप करना है? क्योंकि हमारी आत्मा उस परमात्मा की अंश है और जब तक वह वापस जाकर परमात्मा से मिलाप नहीं करती, उसका इस काल और माया के जाल से, देह के बंधनों तथा चौरासी लाख योनियों के दुखों से कभी किसी हालत में छुटकारा नहीं हो सकता। परमात्मा से बिछड़कर इस चौरासी के जेल खाने में फंसकर हम दिन रात दुख और तकलीफें उठा रहे हैं। उस मालिक की भक्ति करके, उससे मिलाप करके हम इस देह के बंधनों तथा चौरासी के दुखों से हमेशा के लिए छुटकारा हासिल कर सकते हैं। गुरु अमरदास साहब फरमाते हैं, पिर सच्चे ते सदा सुहागण। ये हमारी आत्मा स्त्री है, वह परमात्मा इसका पति है। जब आत्मा परमात्मा की भक्ति में लीन हो जाती है तो जब परमात्मा से मिलकर हमेशा के लिए सुहागिन हो जाती है। इसका जन्म मरण के दुखों से हमेशा के लिए छुटकारा हो जाता है। गुरु अमरदास साहब का कथन है, जिनी घर जाता अपना से सखिए भाई, के जो भाग्यशाली जीव वापस अपने घर पहुंच जाता है वह हमेशा के लिए सुखी हो जाता है, शांति प्राप्त कर लेता है। यह हमारा मन है जो दुनिया के बंधन, दुनिया के ध्यान में उलझा हुआ है, दुनिया की शक्लों और पदार्थों से मोह किए बैठा है। गुरु नानक साहब कहते हैं, मन जीते जग जीत, कि अगर हम इस मन को जीत लेंगे तो सारे जगत के बनाने वाले को जीत लेंगे। हमारे और परमात्मा के दरमियान अगर कोई रुकावट या पर्दा है तो वह हमारा मन है। हमें उस दुनिया की ओर से हटाकर परमात्मा की भक्ति में लगाना चाहिए। इसलिए तुलसी साहब हमें समझाते हैं कि दिल का हुजरा साफ कर जाना के आने के लिए, कि जिस हृदय में परमात्मा को बिठाना चाहते हो वह तो दुनिया की मैल से भरा हुआ है। इस हृदय को शुद्ध करो, निर्मल करो, और हृदय शुद्ध व निर्मल तब हो सकेगा जब इसके अंदर से संसार का मोह या प्यार निकल जाएगा तथा परमात्मा का सच्चा प्रेम और इश्क बस जाएगा। तभी हमारी आत्मा वापस जाकर परमात्मा से मिल जाएगी। अपनी दूसरी कड़ी में संत तुलसीदास जी क्या फरमाते हैं, आइए श्रवण करते हैं। चश्मे दिल से देख जहां जो जो तमाशे हो रहे, दिल से ता क्या क्या है तेरे दिल से ताने के लिए। अब समझाते हैं कि अच्छी तरह सोच विचार कर लो कि ये जितने भी दुनिया के भोग विलास सैर रंग और तमाशे हैं, ये हमारे मन को कोई सुख देने के लिए नहीं बल्कि उसे और अधिक दुखी करने के लिए हैं। हमारा मन दुनिया के रूप रंग और पदार्थों में सुख और शांति ढूंढने की कोशिश करता है, लेकिन हम इन पदार्थों में सुख और शांति ढूंढने की जितनी कोशिश करते हैं उतने ही दिन रात दुखी होते चले जाते हैं, उतना ही हमारा मन इनमें फंसकर उचाट होता जाता है। तुलसी साहब समझाते हैं कि इनमें से ना कभी किसी को सुख मिला है, ना कभी मिल सकता है। जब शादी होती है तो मन में कितना चाव होता है, लेकिन उसी पत्नी से अनबन हो जाए तो घर नरक बन जाता है। संतान होती है, कितनी खुशी मनाते हैं, मित्रों रिश्तेदारों को इकट्ठा करते हैं, दावतें देते हैं, लेकिन अगर वह नालायक निकल आती है, कहने में नहीं रहती, या मालिक की मौज वह उसे वापस बुला लेता है, तो वही संतान हमारे लिए दुख का कारण बन जाती है। इसी प्रकार खाने पीने और भोग विलास के पदार्थों की ओर हमारा ख्याल जाता है, लेकिन जब उनका हिसाब देना पड़ता है तो देह पर बीमारियां आती हैं, तब पता चलता है कि वे सुख के साधन हैं या दुख के। इसी तरह हम सोचते हैं कि वे लोग बड़े सुख और शांति में होंगे जिनके हाथों में हुकूमत की वागडोर है, जिनको हम दिन रात सिर आंखों पर लिए जुलूस निकालते हैं। लेकिन अगर इतिहास पढ़कर देखें तो पता चलता है कि रातों रात हुकूमत के तख्ते पलट जाते हैं और जिनका दुनिया जुलूस निकालती थी उन्हें जेल खानों में डाल दिया जाता है, फांसी के तख्तों पर लटका दिया जाता है, गोलियों का शिकार बना दिया जाता है। जिस मान बढ़ाई को हम सुख का कारण समझे बैठे थे, वही मान बढ़ाई हमारे लिए दुख का कारण बन जाती है। फिर ख्याल आता है कि शायद धन दौलत में सुख और शांति मिलती होगी, लेकिन अच्छी तरह विचार करके देखें उसे कमाने के लिए हमें कितने कष्ट उठाने पड़ते हैं, कितने कीमती उसूलों को कुर्बान करना पड़ता है और किस प्रकार सेहत का नाश करना पड़ता है। फिर उसके संभालने में कौन सा सुख मिलता है। इनकम टैक्स या सेल टैक्स की चिंता लगी रहती है, चोरों डाकुओं का डर लगा रहता है या किसी के मुकर जाने की फिक्र लगी रहती है। और जब वह दौलत जाती है अच्छी तरह मुसीबतों में फंसा कर जाती है।
जहाँ तो मुकदमों के खर्च में निकल जाती है या डॉक्टरों की फीसों में। उसे कमाने में इतनी मुसीबतें भी उठाईं और जाती भी रही और उनके जाने पर दुख और मुसीबतें अलग भुगतनी पड़ी। इसलिए तुलसी साहब हमें समझाते हैं कि इस दुनिया के सैर रंग व तमाशों को देखकर ना भूलो, इसमें कभी किसी को सुख नहीं मिला और ना ही मिल सकेगा। अगर कहीं सुख है, शांति है, तो वह सिर्फ परमात्मा की भक्ति में है, उसके प्यार में है। आज मौजूदा सरकार ने भी ये उदाहरण देकर हमें समझाया कि बड़े महाराज जी अक्सर ये उदाहरण दिया करते थे कि एक बच्चा अपने पिता की उंगली पकड़कर नुमाइश में जाता है, उसे नुमाइश की हर एक चीज़ अच्छी और सुंदर मालूम दे होती है। कितने खिलौनों की दुकानें तो कहीं मिठाइयों की और कहीं बिजलियाँ झालरें आदि सजी हुई हैं। बच्चा समझता है कि उसे खुशी नुमाइश की इन चीज़ों से मिल रही है। अगर गलती से वह पिता की उंगली छोड़ देता है तो नुमाइश का सामान वहाँ होते हुए भी वह रोना और चिल्लाना शुरू कर देता है। तब उसे पता चलता है कि यह खुशी उसे तब तक ही मिल रही थी जब तक उसने अपने पिता की उंगली पकड़ी हुई थी। क्या हमने अपने पिता की उंगली पकड़ी है? हमारा पिता कौन है? वह परमात्मा है, अकाल पुरुष वाहेगुरु है। जब तक हमारा ख्याल, हमारी लिव उसकी भक्ति और प्यार में है, हमें यार दोस्तों, रिश्तेदारों तथा दुनिया में भी चार दिन सुख और शांति के मिलते रहते हैं। लेकिन जब हम परमात्मा को भुला देते हैं तो यह सब भी हमारे लिए यमरूप हो जाते हैं और इनमें इनमें भी हमें दुख और मुसीबतें नजर आनी शुरू हो जाती हैं। इसलिए तुलसी साहब हमें चेतावनी देते हैं कि दुनिया और इसके पदार्थों में आज तक ना किसी को सुख शांति मिली है और ना ही मिल सकती है। सुख और शांति केवल परमात्मा की भक्ति और प्यार में है। एक दिल लाखों तमन्ना, उस पे और ज़्यादा हवस, फिर ठिकाना है कहाँ उसके ठिकाने के लिए। आप समझाते हैं कि दिल तो एक है और तमन्नाएं, इच्छाएं और तृष्णाएं लाखों हैं, वे पूरी होती नहीं। मन दिन रात और ज़्यादा इच्छाएं और तृष्णाएं पैदा किए जा रहा है। जो भी चीज़ मन की मर्जी के मुताबिक नहीं होती वही उसके लिए दुख का कारण बन जाती है। इच्छा और तृष्णा आज तक ना किसी की पूरी हुई है, ना हो सकती हैं। तुलसी साहब फरमाते हैं कि जिस मन की यह हालत है कि वह इच्छाओं और तृष्णाओं के अंदर ही भटकता फिरता है, वह हमारे अंदर टिक कर मालिक की भक्ति किस प्रकार कर सकता है? उसका ख्याल परमात्मा की ओर कैसे जा सकता है? हम जो जो तृष्णाएं और इच्छाएं करते हैं उन्हें पूरा करने के लिए हमें बार बार जन्म लेना पड़ता है। इसलिए महात्मा समझाते हैं कि परमात्मा के हुक्म तथा उनकी मौज में रहना चाहिए। जिस हालात में वह रखता है उसी हालत में रहते हुए उसकी भक्ति करनी चाहिए। गुरु नानक साहब कहते हैं, देंदा दे लेंदे थक पाए, जुगा जुगांतर खाही खाए। दातें देते देते नहीं थकता, हम दुनिया के जीव दातें लेते लेते थक जाते हैं। जो कुछ भी हम दिन रात परमात्मा से अरदासें करके मांग रहे हैं, जो तृष्णाएं और इच्छाएं उसके आगे रख रहे हैं, उन्हें वह जरूर पूरा करेगा। उन्हें पूरा करने के लिए हमें फिर से जन्म दे देगा और उस जगह जन्म देगा जहां जाकर हम इन इच्छाओं और तृष्णाओं को पूरा कर सकें। लेकिन अगर परमात्मा से केवल परमात्मा को ही मांगेंगे, सिर्फ मालिक से मिलने की ही इच्छा और ख्वाहिश होगी, तो वह मालिक भी हम पर दया और बख्शिश करके हमें अपने साथ मिला लेगा। लेकिन हमारा क्या हाल है? आसां पर्वत जेडियां मौत तनावा हेठ, कि हमारी आशाएं और तृष्णाएं तो हिमालय पर्वत से भी बड़ी हैं, लेकिन हम भूले बैठे हैं कि मौत हमारे पैरों के नीचे खड़ी है। हमें परमात्मा ने कर्मों का हिसाब चुकाने के लिए थोड़े सालों की यह ज़िंदगी बख्शी है और हम हैं कि सारी दुनिया की इच्छाओं और तृष्णाओं का बोझ सर पर उठाए हुए हैं। इसीलिए महात्मा समझाते हैं कि हमें मालिक के भाणे, उसके हुक्म, उसकी रज़ा में रहना चाहिए। जिस हालत में परमात्मा रखता है उसी में राज़ी रहते हुए उसकी भक्ति करनी चाहिए। संत नामदेव जी फरमाते हैं, जो रात दे ता कवन वडाई, जो भीख मंगावे ता क्या घट जाई। कि हे परमात्मा, अगर तू सारी दुनिया का राजपाट भी दे दे तो भी मुझे तेरी ही भक्ति करनी है। अगर तू दर दर की ठोकरें खानी पड़े और अगर दर दर की ठोकरें खानी पड़े, फिर मुझे कौन सा तेरा दरवाज़ा छोड़ देना है। मुझे तो फिर भी तेरी ही भक्ति और तुझसे ही प्यार करना है। तुलसी साहब समझाते हैं कि जब तक हम इच्छाओं और तृष्णाओं को छोड़कर भक्ति नहीं करते, तब तक हम अपने इश्क और प्यार में कामयाब नहीं हो सकते। ये इच्छाएं और तृष्णाएं कौन पैदा करता है? तो आप फरमाते हैं हमारा मन। इन्हें पूरा किससे करवाना चाहते हैं? परमात्मा से। हम मन की नहीं समझते कि तू उस परमात्मा की इच्छा में, हम मन को नहीं समझाते कि तू उस परमात्मा की इच्छा में रहने की कोशिश कर, बल्कि परमात्मा को समझने, बल्कि परमात्मा को समझाने लगे हैं कि तू हमारे मन के अनुसार चलने की कोशिश कर। भक्ति हम परमात्मा की कर रहे हैं या मन की। नकली मंदिर मस्जिदों में जाए सद अफसोस है, कुदरती मस्जिद का साकिन दुख उठाने के लिए। आप फरमाते हैं कि पहले तो हम दुनिया के जीव परमात्मा की भक्ति नहीं करते, उसकी खोज नहीं करते, उसे ढूंढने की कोशिश ही नहीं करते। अगर हमारा ख्याल परमात्मा की भक्ति की ओर जाता भी है, उसकी खोज भी करना चाहते हैं, तो जहाँ परमात्मा रहता है वहाँ उसे ढूंढने की कोशिश नहीं करते, बाहर मुखी हो जाते हैं, कर्म कांड में फंस जाते हैं। जिस जगह परमात्मा बसता है वह हमारा शरीर है, हमारी देह या वजूद है। यह वह प्रयोगशाला है जिसमें जाकर हम परमात्मा से मिलने की खोज कर सकते हैं। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, गुरमुख होवे सो काया खोजे, होर सब भरम भुलाई। के जो गुरमुख हैं, मालिक के भक्त और प्यारे हैं, वह देह या शरीर के अंदर जाकर उसकी खोज में लगे हुए हैं। बाकी सब दुनिया के जीव भ्रमों में फंसकर यहीं भूले फिरे रहे हैं। गुरु अमरदास जी समझाते हैं, इस गुफा में अखुट भंडारा, तिस विच वसे हर अलख अपारा। हमारा यह शरीर केवल हड, चम और मांस का ही बना हुआ नहीं है, पाँच छः फुट लंबा मिट्टी का पुतला ही नहीं है। वह परमात्मा जिसने सारे जग को जीवन दिया है, जो अलख, अगम और अनंत है, वह भी इस शरीर के अंदर ही बसता है, इस देह में रहता है। अब तुलसी साहब कहते हैं, नकली मंदिर मस्जिदों में जाए सद अफसोस है। कि कितने दुख और अफसोस की बात है कि हमने अपने हाथ द्वारा ईंट पत्थरों से मालिक के रहने के जो स्थान बनाए हैं, उनमें जाकर दिन रात परमात्मा की खोज में लगे हुए हैं, बनिस्बत उस जगह के जो परमात्मा ने खुद अपने रहने के लिए बनाई है। हम उस कुदरती मस्जिद, कुदरती मंदिर को दुखों और मुसीबतों में फंसाए बैठे हैं। जो स्थान हम उस मालिक के रहने के लिए बनाते हैं, उन्हें कितना साफ रखते हैं, कितनी धूप बत्ती जलाते हैं। उसमें जाकर कोई बुरा या खोटा कर्म नहीं करते, ऊंची आवाज़ में बोलने से डरते हैं, क्योंकि मालिक के रहने के स्थान हमने बनाए हैं। लेकिन परमात्मा ने जो जगह अपने रहने के लिए खुद बनाई है, उसमें गंदगी ही गंदगी भरे जा रहे हैं। उस मंदिर में बैठकर बुरे से बुरे कर्म किए जा रहे हैं। अपनी बनाई हुई चीज़ की कदर करते हैं, परमात्मा की बनाई हुई चीज़ की कदर नहीं करते। इसलिए तुलसी साहब हमारी आंखें खोलते हैं कि ये जो बाहर के मंदिर हैं ये नकली हैं, असली मंदिर हमारा शरीर है।
हम उस परमात्मा की खोज अपने शरीर में करते हैं, इसलिए इस शरीर रूपी मंदिर या मस्जिद के अंदर जाकर परमात्मा को किस तरह ढूंढना है, इसका इशारा आप अगली तुक में दे रहे हैं। कुदरती काबे की तू मेहराब में सुन गौर से, आ रही धुर से सदा तेरे बुलाने के लिए। आप समझाते हैं कि ऐ शेख तकी, काबे जाकर हज करने से तू मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकता। जय शरीर ही तेरा काबा है, इसके अंदर जाकर मालिक से मिलने का हज कर, तब कहीं तू मुक्ति हासिल कर सकेगा। हमारा रूहानी सफ़र पैरों के तलवों से लेकर सिर की चोटी तक है। इस सफ़र की दो मंजिलें हैं, एक आँखों तक, दूसरी आँखों से ऊपर है। आँखों से नीचे इंद्रियों के भोग हैं, विषय विकारों शराबों कबाबों की लजतें हैं। जब तक हमारा ख्याल आँखों से नीचे है, हम कभी मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकते। आप फरमाते हैं कि अपना ख्याल आँखों से ऊपर इकट्ठा कर, यही कुदरती काबे की मेहराब है। आमतौर पर मुसलमान मस्जिद की मेहराब में खड़े होकर बांग देते हैं और कलमा पढ़ते हैं। तुलसी साहब समझाते हैं कि हमारा माथा जहाँ ललाट इस कुदरती काबे की मेहराब है। इस मेहराब में जानी आँखों के पीछे मस्तक में परमात्मा की दरगाह से एक अत्यंत मीठी और सुरीली आवाज़ आ रही है। वह सदा वह आवाज़ हम सबको अपनी ओर खींच रही है, अपनी ओर बुला रही है। अगर हम नौ द्वारों से अपने ख्याल को निकाल कर सिमट कर सिमरन और ध्यान के जरिए आंखों के पीछे इकट्ठा कर लेंगे तो उस सदा अथवा शब्द की आवाज़ को पकड़ लेंगे, तो हम भी शब्द या नाम को पकड़कर वहीं पहुंच जाएंगे जहां से कि वह शब्द या नाम उठ रहा है। वह सचखंड से उठ रहा, उठ रहा है जहाँ के हमारा प्रीतम वह परमात्मा रहता है। क्यों भटकता फिर रहा तू ऐ तलाशे यार में, रास्ता शाह रग में है दिल भर पे जाने के लिए। तुलसी साहब समझाते हैं कि ऐ शेख तकी, उस परमात्मा की खोज में क्यों तू जंगलों पहाड़ों में भटकता फिर रहा है, क्यों बाहर दुखों में उलझा बैठा है। वह परमात्मा तेरे शरीर के अंदर है और उससे मिलने का रास्ता भी हम सब के शरीर में एक ही है। वह कौन सा रास्ता है? हमें शाहरग में से होकर वापस अपने घर जाना है। इसे ऋषि मुनियों ने सुषुम्ना नाड़ी कहा है। जो कुछ प्राप्त करना है हमें अपने शरीर से ही प्राप्त करना है।
गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, शरीरों भालन को बाहर जाए, नाम ना लहे बहुत बेकार दुख पाए। कि जो लोग उस नाम रूपी वस्तु को या परमात्मा को अपने शरीर से बाहर ढूंढने में लगे हुए हैं, वे अपने कीमती वक्त को बेगारियों की तरह बर्बाद कर रहे हैं। इसलिए हमें अपने शरीर के अंदर ही परमात्मा की खोज करनी है, लेकिन वह कौन है जो हमारे अंदर जाकर उस परमात्मा की खोज नहीं करने देता? तो गुरु रामदास जी बन, बताते हैं, घर रतन लाल बहु माणक लादे, मन भ्रमया लह ना सकाइए। कि हमारे शरीर रूपी घर में परमात्मा ने नाम के अनगिनत खजाने रखे हैं, लेकिन हमारा मन बाहर के भ्रमों में फंसा हुआ है। जब तक वह शरीर के अंदर जाकर खोज नहीं करता, हम उस दौलत को कैसे प्राप्त कर सकते हैं? कौन से भ्रमों में फंसे हुए हैं? कोई तीर्थों पर जाकर सरोवरों में स्नान करने को मुक्ति का साधन समझी बैठा है, तो कोई तीर्थों की यात्रा को और कोई जप तप पूजा पाठ को। हम दुनिया के जीव दिन रात बाहर मुखी होते चले जा रहे हैं। तीसरी पातशाही गुरु अमरदास जी की वाणी है, पूजा करे सब लोक संतो, मन मुख थाए ना पाए। कि उस परमात्मा की भक्ति तो दुनिया के हम सब जीव अपनी अपनी अकल के मुताबिक करते हैं, लेकिन हम दुनिया के जीव मन को अधीन होकर भक्ति करते हैं, और जो भक्ति हम मन के अधीन होकर करते हैं वह भक्ति हमें अपने ठिकाने या मंजिल तक नहीं पहुंचा सकती, क्योंकि मन हमें बाहर मुखी करके कर्म कांड में उलझा देता है। कौन सी भक्ति हमें अपनी मंजिल तक पहुंचाएगी? तो आप फरमाते हैं, शब्द मरे मन निर्मल संतो, ए पूजा थाई, ए पूजा थाई पाए। के शब्द के अभ्यास के द्वारा, नाम की कमाई के द्वारा मन को निर्मल और पवित्र करना ही परमात्मा की असली भक्ति है, और यही भक्ति हम सब को वापस अपने ठिकाने पर पहुंचाएगी। मुर्शिदे कामिल से मिल सिदक और सबूरी से तकी, जो तुझे देगा फहम शाहरग के पाने के लिए। आप समझाते हैं कि यह तो ठीक है कि परमात्मा हमारे हर एक के शरीर और देह के अंदर है, लेकिन हम अपनी अकल के द्वारा शरीर के अंदर जाकर उसकी खोज नहीं कर सकते, कभी उस परमात्मा को नहीं ढूंढ सकते। तुलसी साहब फरमाते हैं कि हमारे शरीर के अंदर परमात्मा की खोज करने का जो तरीका और साधन है, उसका पता किसी कामिल मुर्शिद या पूर्ण गुरु से मिलेगा। जब हम ऐसे कामिल मुर्शिद को ढूंढकर सिदक और सबूरी यानी सच्चाई और धैर्य के साथ उस पर भरोसा और विश्वास रखकर अपने शरीर के अंदर जाकर खोज करना शुरू करेंगे, तब हम अपनी खोज या तलाश में सफल हो सकेंगे।
जब तक हमें पूर्ण गुरु नहीं मिलता, हमें मालिक की भक्ति करने के तरीके का पता ही नहीं चल सकता। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, संतो गुरमुख पूरा पाई, नामो पूज कराई। अगर कोई पूरा गुरमुख मिल जाए, मुर्शिद मिल जाए, वह हमें नाम के अभ्यास का तरीका बता दे और हम उस रास्ते पर चलना शुरू कर दें, हम वापस जाकर परमात्मा से मिल सकते हैं। गोशे बातिन हो कुशादा, जो करे कुछ दिन अमल, ला इला अल्लाह अकबर पै जाने के लिए। आप फरमाते हैं कि अगर हम किसी ऐसे कामल मुर्शिद की संगत करें और सोबत में जाकर उस पर भरोसा और विश्वास करके उसके आदेश के अनुसार भजन और सिमरन करें तो हमारे अंदर के कान खुल जाएंगे और हम अंदर के कीर्तन को सुनना शुरू कर देंगे। वह शब्द या नाम हमारे सब के अंदर धुनकारें दे रहा है। उसका संबंध इन बाहरी कानों से नहीं है, लेकिन हमें इन कानों के ज़रिए सुनने की आदत पड़ी हुई है, इसलिए शुरू शुरू में ऐसा मालूम होता है कि वह शब्द इन कानों में गूंज रहा है। जब सिमरन और ध्यान के द्वारा हमारा ख्याल आँखों के पीछे टिकने लगता है तो हमें अपने आप पता चलता है कि शब्द माथे के दरमियान दिन रात धुनकारें दे रहा है और उसका इन कानों के साथ कोई संबंध नहीं है। तुलसी साहब फरमाते हैं कि अगर हम बाहर मुख कि अगर हम गुरुमुखों के आदेश के अनुसार अभ्यास करना शुरू कर दें और हमारे अंदर के कान खुल जाएंगे और वह उस मंदिर के शब्द कलमे या बांगे आसमानी को सुनना शुरू कर देंगे और शब्द या नाम को पकड़कर हम अल्लाह अकबर यानी पहली मंजिल सहस्रदल कमल तक पहुंच जाएंगे। महात्मा समझाते हैं कि हमारे अंदर पांच मंजिलें हैं और पांच ही धुनें हैं। नौबतें या शब्द दिन रात गूंजते गूंज रहे हैं। हमें मंजिल दर मंजिल, शब्द दर शब्द वापस अपने आखिरी मुकाम धुरधाम पर पहुंचना है, जहां के वह परमात्मा रहता है। यह सदा तुलसी की है, आमिल अमल कर ध्यान दे, कुन कुरा में है लिखा अल्लाह अकबर के लिए। आप प्यार के साथ समझाते हैं कि ए शेख तकी, जो कुछ भी मैंने तुझे समझाने की कोशिश की है उसमें मैंने तुझे अपनी ओर से कोई नई या अनोखी बात नहीं बताई है।
तू चाहे किसी भी महात्मा की वाणी पढ़कर देख ले, हर एक महात्मा का एक ही अनुभव है, एक ही संदेश है और एक ही उपदेश है। मैंने पहले भी अर्ज की थी कि महात्मा कभी दुनिया में कोई कौम या मजहब बनाने के लिए नहीं आते, ना वे हमारे हाथों में डंडे या तलवारें देने के लिए आते हैं। वे तो केवल हमसे उस परमात्मा की भक्ति करवाकर हमें वापस ले जाकर परमात्मा से मिलाने के लिए आते हैं। तुलसी साहब शेख तकी से फरमाते हैं कि ध्यान देकर सुन, जो कुछ भी मैंने तुझे समझाने की कोशिश की है, अगर तू उस पर अमल करना शुरू कर दे तो जो कुछ कुरान शरीफ में लिखा है तुझे उसकी समझ आ जाएगी कि जिस कुन ने सारी दुनिया की रचना की है वह कुन क्या चीज़ है, वह कुन कहाँ पर है और किस तरह वापस जाकर उस कुन में अपने आप को समा लेना है, अपने आप को जज़ब और लीन कर लेना है। तुलसी साहब ने इस शब्द में गुरमत को जानी, गुरमत को जहाँ अपनी तालीम को बड़ी अच्छी तरह खोलकर समझाने की कोशिश की है कि हमारी आत्मा उस परमात्मा से मिलकर ही सुहागन हो सकती है। उस मालिक की भक्ति में ही खुशी और शांति है। हम मालिक के भाणे में रहकर ही उसकी भक्ति कर सकते हैं और शरीर के अंदर जाकर ही उस परमात्मा की खोज कर सकते हैं। किसी कामल मुर्शिद या पूरे गुरु से मिलने पर ही शरीर के अंदर जाकर मालिक की खोज करने के तरीके का पता चलता है और तभी हमारे अंदर के वे कान खुलते हैं जो शब्द या नाम को सुनते हैं। उस शब्द या नाम को पकड़कर ही हम उस स्थान पर पहुंच सकते हैं जहां से उठकर वह शब्द या नाम सबके अंदर धुनकारें दे रहा। इसलिए हमें भी चाहिए कि आपके समझाने के अनुसार शब्द की कमाई करें, नाम की कमाई करें। राधा स्वामी जी।